Hello students, welcome to CWH Science, है ना। जैसे कि मैं पिछले वीडियो में बताया था, चैप्टर नंबर सिक्स का ये मॉलिक्यूलर इनहेरिटेंस है ट्वेल्थ क्लास का। उसमें से हम लोग पार्ट वन मतलब सेक्शन ए कंप्लीट कर चुके थे, जो एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन थे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन थे। आज हम लोग डिस्कस करेंगे सेक्शन बी का पोर्शन डिस्कशन करेंगे, जो वेरी शॉर्ट टाइप आंसर होता है, जो one line one line liner question ये होता है, एक ही लाइन में इसको जवाब देना रहता है, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो हम लोग ज़्यादा लेट ना करते हुए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। ठीक है, सेक्शन है ना ग्रुप बी का है ना क्वेश्चन नंबर वन है, लिखा है write name of two nucleic acid, है ना। न्यूक्लिक एसिड का दो नाम लिखे, है ना। तो न्यूक्लिक एसिड में क्या होता है, दो नाम डीएनए और आरएनए। डीएनए मतलब deoxyribonucleic acid, deoxyribo nucleic acid, है ना, और राइबोन्यूक्लिक एसिड, न्यूक्लिक एसिड। ये दो जो होते हैं वो जेनेटिक मटेरियल भी कहलाते हैं, साथ ही साथ न्यूक्लिक एसिड भी कहलाते हैं। ठीक है, सेकंड नंबर क्वेश्चन देखिए, ये जो होता है सेकंड नंबर क्वेश्चन भी एक अपने आप में क्वेश्चन, अपने आप में एक क्वेश्चन भी है और एक कॉन्सेप्ट भी है। ठीक है, दोनों को हम एक साथ चलेंगे। सेकंड नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं तो सेकंड नंबर क्वेश्चन जो होता है ना, पूछा गया which amino acid, which amino acid code by A U G, है ना। ए यू जी क्या है, एक कोडोन, इसको बोलते हैं कोडोन। कोडोन जो थ्री सक्सेसिव नाइट्रोजनस बेस का सीक्वेंस होते हैं उसको बोलते हैं क्या, कोडोन। जैसे एडेनिन हो गया, यूरासिल हो गया और ग्वानिन हो गया, ठीक है ना। इसको ये कौन से अमीनो एसिड को कोड करते हैं? अमीनो एसिड जो होते हैं टोटल ट्वेंटी होते हैं, लेकिन हायर क्लासेस में देखेंगे ट्वेंटी टू होते हैं। सोलेनोसिस्टिन और पायरोलाइसिन दो एक्स्ट्रा अमीनो एसिड होते हैं जो इसके अंतर्गत आते हैं, है ना। तो ट्वेंटी अमीनो एसिड को कोड करने के लिए कितने होते हैं, सिक्सटी वन कोडोन्स होते हैं, थ्री स्टॉप कोडोन होते हैं, है ना। तो ये सब चीज हम लोग देखेंगे बाद में, पहले हम लोग देखते हैं यहाँ पर कि मिथियोनिन को, ये जो ए यू जी होते हैं ना, वो मिथियोनिन को कोड करते हैं। मिथियोनिन क्या है, एक तरह का अमीनो एसिड होता है, ये अमीनो एसिड है। इसको स्टार्ट कोडोन भी बोला गया है, इनिशिएशन कोडोन इसको बोला गया है। ए यू जी को, इसको स्टार्ट कोडोन, स्टार्ट कोडोन और इनिशिएशन कोडोन बोला गया। इनिशिएशन कोडोन बोला गया, ठीक है। तो ये एयूजी को कोड करते हैं कौन, मिथियोनिन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, है ना। Question number three, question number three में देखिए क्या बोलता है, एक्सोन के बारे में लिखना। एक्सोन क्या होता है, है ना। एक्सोन जो होते हैं क्या बोलते हैं, तो कोडिंग सीक्वेंस होते हैं एक्सोन, और बोल सकते हैं एक्सप्रेस सीक्वेंस, है ना, जो क्या करते हैं ट्रांसक्रिप्शन को आगे प्रोसीड करने में हेल्प करते हैं, ट्रांसक्रिप्शन को करने में हेल्प करते हैं। एक्चुअली होता है ना कि एमआरएनए का जो स्ट्रक्चर हम देखेंगे, जब एमआरएनए के जब हम लोग स्ट्रक्चर देखते हैं मैसेंजर एमआरएनए का, तो क्या होता है मैसेंजर आरएनए का, जैसे ये हो गया, तो एक पार्ट जो होता है इंट्रॉन कहलाता है, दूसरा एक्सोन कहलाते हैं, दूसरा इंट्रॉन कहलाते हैं, दूसरा एक्सोन कहलाते हैं। तो ये इंट्रॉन जो होता है ना, ये कोई भी सीक्वेंस को एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं, इसको हटाया जाता है, है ना। और इंट्रॉन को हटाने के प्रोसेस को बोलते हैं स्प्लाइसिंग, है ना, removal of intron, removal of intron, intron और बोल सकते हैं addition of, addition of exon, और ये प्रोसेस को बोलते हैं स्प्लाइसिंग, इसको स्प्लाइसिंग बोलते हैं, ठीक है ना। क्योंकि ये कोई भी सीक्वेंस को एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं, इसलिए इंट्रॉन को हटाया जाता है। सिर्फ एक्सोन जो होते हैं, सो इसको अगर रिमूव करते हैं तो क्या होता है, इसको रिमूव करने के बाद एक्सोन एक्सोन सब सट जाते हैं, एक दूसरे में बाइंड हो जाते हैं, और एक्सोन का ही सीक्वेंस होता है। फर्दर ये क्या होता है, ट्रांसक्रिप्शन में आगे प्रोसेस में हेल्प करते हैं, ठीक है। तो एक्सोन क्या करता है, किसी भी सीक्वेंस को एक्सप्रेस करने में हेल्प करता है। वही इंट्रॉन की बात करते हैं तो इंट्रॉन कभी एक्सप्रेस नहीं करते सीक्वेंस को, इसलिए वहाँ से उसको रिमूव कर दिया जाता है by the process of splicing. Splicing के प्रोसेस से क्या होता है, इंट्रॉन को हटाया जाता है और एक्सोन को एक दूसरे को ऐड किया जाता है। इसके कारण क्या होता है, ये सीक्वेंस को कोड कर पा कर पाते हैं, ठीक है। तो आज चौथा क्वेश्चन की बात करते हैं, question number four, write full form of V N T R, है ना। वी एन टी आर का पूरा नाम क्या है, तो variable number of tandem repeat, है ना। अब टेंडम रिपीट क्या है, जैसे हम एक सीक्वेंस लेते हैं, एक सीक्वेंस लेते हैं, टेंडम रिपीट्स का मतलब समझिए आप लोग, टेंडम रिपीट, मान लीजिए एक सीक्वेंस लिए ए बी सी डी, ये सीक्वेंस, इसका हम टेंडम रिपीट करना है तो ए, सॉरी ये सीक्वेंस हो गया A B A B A B C D, तो ये जो रिपीट हो रहा है ना उसको बोलते हैं टेंडम रिपीट। इसको क्या बोलते हैं? टेंडम रिपीट, टेंडम रिपीट, है ना। तो ये टेंडम रिपीट कहलाते हैं। तो variable number of tandem repeat, इसका वी एन टी आर का ये फुल फॉर्म होता है। तो फुल फॉर्म भी अपने आप में एक क्वेश्चन होते हैं जो आप लोग को याद करना पड़ेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5 की बात करते हैं, राइट अबाउट पायरिमिडिन। अच्छा, ये पायरिमिडिन होता क्या है, है ना। तो पायरिमिडिन के बारे में एक चीज जानकारी दे दें आपको। तो ये पायरिमिडिन एक तरह का नाइट्रोजनस बेस का ये पार्ट होता है, है ना, नाइट्रोजनस बेस का पार्ट होता है। हल्का सा बता देते हैं यहाँ पर पायरिमिडिन क्या होते हैं इसको। तो नाइट्रोजनस बेस जो होते हैं ना, नाइट्रोजनस बेस का दो पार्ट होते हैं, है ना, प्यूरिन, प्यूरिन और पायरिमिडिन, पायरिमिडिन, है ना। प्यूरिन और पायरिमिडिन नाइट्रोजनस बेस का पार्ट हो गया। प्यूरिन जो होते हैं वो डबल मेंबर रिंग होते हैं, है ना, और इस रिंग में 1 3 7 नाइन्थ पोजीशन पर नाइट्रोजन प्रेजेंट होते हैं, एन नाइट्रोजन प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। इसके बात करते हैं ये सिंगल मेम्ब्रेन रिंग होते हैं, रिंग होते हैं जो 6 कार्बन के होते हैं, ठीक है ना। और ये देखिए, देखेंगे इसमें तो नाइन, नाइन मेंबर रिंग होते हैं ये, इसमें से नाइट्रोजन भी होते हैं और कार्बन भी साथ में इंक्लूड होते हैं। इससे की बात करते हैं तो नाइट्रोजन जो होता है 1 और 3 पोजीशन पर नाइट्रोजन प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, प्रेजेंट होते हैं। इसकी बात करते हैं प्यूरिन का एग्जाम्पल आपका हो गया, ज्यादा डीप नहीं देखो यहाँ पर, प्यूरिन के एग्जाम्पल हो गया एडेनिन, एडेनिन और ग्वानिन, एडेनिन और ग्वानिन जिसको ए से डिनोट किया जाता है कैपिटल ए, इसको कैपिटल जी से डिनोट किया जाता है। और पायरिमिडिन का एग्जांपल हो गया साइटोसिन, थायामिन, यूरासिल, है ना। तो साइटोसिन को सी से डिनोट करते हैं, थायमिन को टी से डिनोट करते हैं और यूरासिल को यू से डिनोट करते हैं, ठीक है ना। तो ये हो गया आपका पायरिमिडिन और प्यूरिन का ये एक डिफरेंसेस या फिर एक नॉलेज हो गया इसके बारे में, ठीक है ना। तो ये आप लोग शॉर्ट नोट्स भी बना सकते हैं इसके बारे में। अब हम लोग क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ से क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, क्वेश्चन का भी कुछ सेंटेंस पढ़ा जाता है। देखिए बुकिश बुकिश लैंग्वेज में दिया गया है। हाँ, ये राइट अबाउट पायरिमिडिन, है ना। तो pyrimidine are nitrogenous base present in DNA and RNA. Pyrimidine are cytosine, uracil और थायमिन। ये पायरिमिडिन का ये कुछ वन लाइनर क्वेश्चन है, यहाँ पर लिख सकते हैं। और भी it is 9 member ring structure, ये भी लिख सकते हैं। इसका 1 3 7 नाइन्थ पोजीशन पर नाइट्रोजन प्रेजेंट होते हैं, ये भी लिख सकते हैं। तो ये डिफरेंसेस आएगा लिखने के लिए प्यूरिन और पायरिमिडिन में डिफरेंसेस, तो ये डिफरेंसेस आप लोग लिख सकते हैं यहाँ से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं यहाँ पर, how many stop codon, है ना, स्टॉप कोडोन कितने होते हैं? तो देखिए स्टॉप कोडोन 3 होते हैं। टोटल कोडोन्स होते हैं 64 कोडोन्स होते हैं, जिसमें से 61 जो होता है 61 सेंस कोडोन होते हैं, सेंस कोडोन होते हैं, और 3 कोडोन जो होते हैं nonsense codon, nonsense, nonsense codon, nonsense codon होते हैं। इसी को बोल सकते हैं स्टॉप कोडोन, स्टॉप कोडोन बोल सकते हैं इसको। इसी को बोल सकते हैं टर्मिनेशन कोडोन, टर्मिनेशन कोडोन इसको बोल सकते हैं। ये 3-4 नामों से इसको जाना जाता है, इसलिए कंफ्यूजन नहीं होना कि कौन कौन सा नाम आ गया। तो यहाँ स्टॉप कोडन पूछा गया है ना, तो U A A, U A G, U G A, है ना, इसको ओकर अम्बल ओपल, ये इसको बोल सकते हैं, इसका नाम है ये ओकर अम्बल ओपल, ठीक है ना। U A A, U A G, U G A, ये तीन जो होते हैं स्टॉप कोडन होते हैं। और स्टॉप कोडन के साथ हम बोल सकते हैं क्या, इनिशिएशन कोडन। तो इनिशिएशन जो होता है, इनिशिएशन, इनिशिएशन कोडॉन बोल सकते हैं, दूसरा स्टार्टिंग कोडॉन बोल सकते हैं, स्टार्ट कोडॉन। स्टार्ट कोडॉन जो होते हैं क्या, ए यू जी और जी यू जी, है ना, ये दो को होते हैं क्या, स्टार्ट कोडॉन होते हैं। तो ए यू जी हमेशा किसको कोड करते हैं, मिथियोनिन को कोड करते हैं, ठीक है ना। ये आप एक इनिशिएशन कोडॉन या स्टार्ट कोडॉन याद रख सकते हैं, दो होते हैं, स्टॉप कोडॉन, टर्मिनेशन कोडॉन या नॉनसेंस कोडॉन इसको बोल सकते हैं क्या, ये तीन होते हैं, ठीक है। तो ये आपका था सेक्शन बी का ये पार्ट था। आज हम लोग देखेंगे क्या, सेक्शन सी का पार्ट देखते हैं इसी के साथ में। सेक्शन सी मतलब ग्रुप सी का ये शॉर्ट टाइप आंसर है, लेकिन कुछ कुछ इंपॉर्टेंट है इसमें जो जानना जरूरी है। इसमें पूछा है write the goal of H C G, है ना। एच सी जी का पूरा नाम क्या होता है, human genome project, H, H G P, sorry H G P, human genome project, है ना। ये, ये ऐसा प्रोजेक्ट है, इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत क्या होता है, ये कहने मतलब कि ये आइडेंटिफाई करते हैं लगभग दो हजार, बीस हजार से पच्चीस हजार जीन जो होते हैं, जो डीएनए प्रेजेंट, डीएनए में प्रेजेंट रहते हैं ह्यूमन डीएनए में, उसको आइडेंटिफाई करने में हेल्प करते हैं। कौन, H G P, human genome project, है ना। उसमें से क्या होता है, उसके बेस पेयर को भी डीएनए में जितना बेस पेयर होता है उसको भी डिटरमाइन करने में हेल्प करते हैं। इसको, इसको इसका डेटा को भी क्या करते हैं, इसका डेटा या इंफॉर्मेशन होता है उसको स्टोर करने का काम करता है, ठीक है ना। तो ये इसका गोल होता है, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट का भी यही मकसद होता है कि उसके सीक्वेंस को आइडेंटिफाई करे, उसका डीएनए को आइडेंटिफाई करे, उसका जो इंफॉर्मेशन उसको स्टोर करके रखे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। आप लोग अगर दिक्कत हो रहा आप लोग पीछे आप लोग देख सकते हैं बोर्ड में भी सब चीज दिया हुआ है, आप लोग इसको स्लो करके या फास्ट करके आप जैसा सुविधा हो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। ये कोई बड़ा टॉप चीज नहीं है, ठीक है। देखिए second question, right what is DNA fingerprinting, ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये चांसेस है क्वेश्चन आने का, ठीक है ना। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग क्या है, इसका स्टेप्स क्या-क्या होते हैं, ठीक है ना। तो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग एक लेबोरेटरी प्रोसेस होता है जहां से क्या होता है, किसी भी पर्सन को आइडेंटिफाई कर सकते हैं उसके न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस से, है ना, उसके डीएनए के न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस से उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। जैसे बहुत से क्रिमिनल होते हैं, रेपिस्ट होते हैं, उन लोग भाग जाते हैं तो कुछ इतना सबूत छोड़ जाते हैं, जैसे किसी का बाल हो गया, किसी का ए, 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 ब्लड हो गया, तो ये सब कंटेंट क्या होता है, अवेलेबल करवाते हैं। वहां से क्या होता है, इसका डीएनए का सीक्वेंस जो होता है न्यूक्लियोटाइड, उसको आइडेंटिफाई करके उस क्रिमिनल को या रेपिस्ट को या किसी पर्सन को आइडेंटिफाई करने में हेल्प करते हैं। उस प्रोसेस को बोलते हैं क्या, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, है ना। इसका, इसका प्रोसेस होता है कुछ, कैसे आखिर जो हम लोग डीएनए निकालेंगे तो डीएनए तो इतना आसानी से निकलेगा नहीं, है ना। अच्छा, डीएनए को निकालने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले किसी का सेल लेंगे, है ना। मान लीजिए सेल लिए तो सेल मेम्ब्रेन हो गया या फिर सेल वॉल हो गया, तो उसको पहले ब्रेक करेंगे, वहां पर वो एंजाइम डालेंगे। सेल के अंदर न्यूक्लियस होते हैं, है ना, तो न्यूक्लियोप्लाज्म होते हैं, तो न्यूक्लियोप्लाज्म को ब्रेक करेंगे। न्यूक्लियोप्लाज्म के अंदर में फिर क्या होता है, क्रोमोसोम होते हैं, क्रोमोसोम के अंदर क्या होता है, डीएनए होते हैं, डीएनए के अंदर क्या होता है, न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस होता है। जितना आसानी से हम बोल लिए उतना आसानी से ये होते नहीं है, ठीक है ना। उसके लिए आपको मोलिकुलर लैब में जाना पड़ेगा, जो हाईली रेप्यूटेड लाइब्रेटरी होते हैं, फोरेंसिक जहां जांच किया जाता है वहां पर ये वही लोग कर सकते हैं जो एक्सपर्ट होते हैं, ठीक है ना। वैसे हम लोग जैसे लोग ऐरा गैरा लोग नहीं कर पाएंगे इसको। हम लोग क्या तो एक सेल को निकालना टफ हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, पहले सबसे पहला स्टेप क्या होता है, डीएनए को आइसोलेट किया जाता है, है ना। डीएनए को आइसोलेट कैसे किया जाता है, पहले सेल को, सेल वाल को हटाएंगे, सेल मेम्ब्रेन को हटाएंगे, उसके बाद न्यूक्लियोप्लाज्म को हटाएंगे, फिर क्रोमोसोम के अंदर जाएंगे, क्रोमोसोम के अंदर डीएनए को सेपरेट करेंगे, ठीक है ना। और जो डीएनए होता है तो डीएनए को पूरा डीएनए को नहीं सेपरेट करना है, कुछ एक स्पेसिफिक पॉइंट होता है, स्पेसिफिक सीक्वेंस होते हैं जिसको बोलते हैं कि प्लिंड्रोम सीक्वेंस बोलते हैं, है ना। उसको डाइजेस्ट करना पड़ता है, है ना। Digestion of DNA by restriction endonuclease, ये सेप-, उसके बाद क्या होता है, सेपरेशन ऑफ डीएनए फ्रेगमेंट्स। जो डीएनए को हम लोग कटिंग करके निकालेंगे ना प्लिंड्रोम सीक्वेंस को, उसको एक फ्रेगमेंट्स का रूप दिया जाता है, एक फ्रेगमेंट्स के फॉर्म में इसको सेपरेट किया जाता है। उसके बाद इसको इलेक्ट्रोफोरेसिस, इलेक्ट्रोफोरेसिस एक मैकेनिज्म है जहां से उसको क्या होता है, उसको सेपरेट किया जा सकता है, ठीक है ना। मान लो कि हम, मान लीजिए कि एक मिनट, मान लीजिए एक डीएनए का सीक्वेंस हो गया ये, है ना। तो यहां से यहाँ एक कंजर्व सीक्वेंस है, यहां से यहाँ, तो एक रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज लिए और ये फ्रेगमेंट को अलग कर दिया, यहाँ से यहाँ कटिंग कर दिया, यहाँ कटिंग कर दिए, ना। ये प्लिंड्रोम सीक्वेंस कहलाते हैं, प्लिंड्रोम सीक्वेंस कहलाते हैं। इसको कटिंग के लिए दो एंड होते हैं, स्टिकी एंड और ब्लांट एंड, ठीक है ना। तो जनरली स्टिकी एंड यूज किया जाता है, ठीक है। तो ये एंडोन्यूक्लिएज के द्वारा ये सीक्वेंस कट हो गया, तो इसे बोला गया फ्रेगमेंट, डीएनए का एक छोटा सा टुकड़ा। इसको अलग करते हैं और इसको अलग करने के लिए जिस प्रोसेस से ये अलग किया जाता है उसको बोलते हैं इलेक्ट्रोफोरेसिस।
इलेक्ट्रोफोरेसिस भी एक मैकेनिज्म है जिसमें क्या होता है, फ्रेगमेंट डीएनए का फ्रेगमेंट्स को सेपरेट कर, किया जाता है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, इसको ट्रांसफॉर्म कर दिया जाता है, ब्लोटिंग प्रोसेस बोलते हैं इसको, ट्रांसफॉर्म, ट्रांसफेरिंग को, ठीक है ना। तो डीएनए के सीक्वेंस या डीएनए को फ्रेगमेंट को अलग करके उसको सिंथेटिक मेम्ब्रेन जैसे हो गया नाइट्रोसेलुलोज या नायलॉन के साथ उसको क्या होता है, सिंथेट मतलब मल्टीप्लाई किया जाता है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, उसका हाइब्रिडाइजेशन बनाया जाता है, हाइब्रिडाइजेशन उसको लेबल्ड करते हैं किस वीएनटीआर के यूज से, ठीक है ना। अब वीएनटीआर का पूरा नाम बताए थे, यहाँ पर क्या होता है वीएनटी का पूरा नाम आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, ये भी बताएँ, कुछ देर पहले ही बताए वीएनटीआर का पूरा नाम। उसका प्रोब बनाते छोटे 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 टुकड़े बनाए जाते हैं, ठीक है ना। उसके बाद क्या होता है, उसको डिटेक्ट किया, हाइब्रिडाइजेशन को जांच किया जाता है, पता लगाया जाता है कि डीएनए फ्रेगमेंट्स है ना, बाय किसके द्वारा, ऑटो रेडियोग्राफी के द्वारा, ठीक है ना। ऑटो रेडियोग्राफी के द्वारा इसको पता लगाया जाता है डीएनए के फ्रेगमेंट्स को कि किसका डीएनए वगैरह है सो। तो ये पांच छह प्रोसेस होते हैं, इसके कर, इसके तहत से क्या होता है, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का प्रोसेस पूरा हो पाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। हाँ, ये, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि मैंने पूरा डिस्कस कर चुका था पिछले, पिछले लेक्चर में। अगर कोई नहीं जानते तो आप जाके पिछले लेक्चर देख सकते हैं, आराम से जाके देख सकते हैं कि क्या है सो, ठीक है ना। इस, इस पूरे प्रोसेस को बोलते हैं क्या, बताओ, कोई कमेंट कर, कर सकते हैं। सेंट्रल, सेंट्रल डोगमा है ना, इसको सेंट्रल डोगमा बोला गया है। तो सेंट्रल डोगमा में क्या होता है, डीएनए से डीएनए बनाना क्या कहलाता है, रिप्लिकेशन, रिप्लिकेशन कहलाता है, ठीक है ना। और डीएनए से फिर क्या बन रहा है, एमआरएनए। तो डीएनए से एमआरएनए बन रहा तो उसको बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन, उसको ट्रांसक्रिप्शन बोलते हैं। और एमआरएनए से अगर प्रोटीन बनाते हैं तो उसको बोलते हैं ट्रांसलेशन, उसको ट्रांसलेशन बोला गया है, ठीक है। ये जो प्रोसेस होते हैं ये काफी इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये बराबर क्वेश्चन पूछा जाता है नीट का में, है ना। नीट यूजी का जो मेडिकल एंट्रेंस का एग्जाम होता है उसमें हर साल पूछा गया है क्वेश्चन, ठीक है, ये सीक्वेंस है। तो ए बी सी को आइडेंटिफाई करना था, ए में रिप्लिकेशन, ए में रिप्लिकेशन हो गया, बी में आपका ट्रांसक्रिप्शन हो गया, है ना, सी में आपका ट्रांसलेशन हो गया, ट्रांसलेशन हो गया। एक और होता है, हम बता देते हैं, एक और होते हैं यहाँ पर, इसको बोलते हैं क्या, डी मान लो, डी में क्या होता है, ये reverse transcription, reverse, reverse transcription, ठीक है ना। तो ये एक आइडेंटिफाई क्वेश्चन है जो आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। ए में रेप्लिकेशन, बी में ट्रांसक्रिप्शन, सी में ट्रांसलेशन। तो ये हुआ आपका सेक्शन सी का पार्ट कंप्लीट हो गया। और सेक्शन डी के पार्ट देखते हैं, तो बस इसको समझ लो हल्का सा कि क्वेश्चन भी ज़्यादा टफ नहीं, आप लोगों को बनाना है। Explain the structure of DNA with diagram, ठीक है ना। तो डायग्राम के साथ में अपने डीएनए को स्ट्रक-, डीएनए के स्ट्रक्चर को एक्सप्लेन करना है, हल्का सा हम डिस्कस कर देते हैं। तो ये, ये डीएनए का फॉर्म होते हैं, ये स्ट्रेट फॉर्म है, ये ट्विस्टेड फॉर्म है, ठीक है ना। और इसको जो होते हैं ये एक हेलिक्स कहलाते हैं, वन हेलिक्स कहलाते हैं, हेलिक्स, इसको हेलिक्स फॉर्म बोलते हैं, एक हेलिक्स, है ना। तो एक हेलिक्स में जो होता है दो सर्कल होते हैं, है ना, दो सर्कल होते हैं। और इसका जो लेंथ होता है वन हेलिक्स का, तो दिया गया है three point three point four nanometre, है ना। इसको बोल सकते हैं क्या, थ्री पॉइंट फोर नैनोमीटर, मतलब जीरो पॉइंट थ्री फोर एंगस्ट्रॉम बोल सकते हैं। खैर उस बात की बात है। यहाँ पर देखिए नैनोमीटर में दिया हुआ है। और ये पार्ट जो होता है ना, ये पार्ट को बोलते हैं मेजर ग्रूव बोलते हैं, और ये छोटा सा पार्ट होता है इसको बोलते हैं माइनर ग्रूव, ठीक है। और दो स्पेसिफिक नाइट्रोजनस बेस के बीच में जो डिस्टेंस होते हैं उसका वो डिस्टेंस कितना होता है, जीरो पॉइंट थ्री फोर नैनोमीटर, और एक हेलिक्स का लेंथ होता है थ्री पॉइंट फोर नैनोमीटर, है ना। क्योंकि एक हेलिक्स में दस नाइट्रोजनस बेस होते हैं, है ना, तो इसको दस से डिवाइड कर-, करते हैं हम लोग तो जीरो पॉइंट थ्री फोर नैनोमीटर आ जाएगा दो नाइट्रोजनस बेस का डिस्टेंस मेजर करने के लिए, ठीक है। ये, ये इसको बैकबोन बोला गया है, ठीक है ना, शुगर फॉस्फेट बैकबोन बोला गया है, जो क्या होता है फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड से सब जुड़े होते हैं एक दूसरे से। और ये जो होता है ग्वानिन साइटोसिन, ये नाइट्रोजनस बेस होते हैं, ठीक है। इसमें बताया गया है कि ग्वानिन जो होता है ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ साइटोसिन के साथ कंप्लीमेंट्री बनाते हैं, कंबाइन करते हैं, और एडेनिन जो होता है डबल हाइड्रोजन बॉन्ड थायमिन के साथ में ये बॉन्डिंग बनाते हैं इन केस ऑफ डीएनए, ठीक है। और यहाँ से बात करते हैं इन लोग का चौड़ाई की बात करते हैं, तो चौड़ाई जो होते हैं लगभग टू नैनोमीटर, टू नैनोमीटर इसका चौड़ाई होता है डीएनए का, इसको ट्वेंटी एंगस्ट्रॉम बोला जा सकता है, ठीक है। और हम बात करते हैं इसमें कि ये सीक्वेंसेस जो होते हैं एक, एक पैटर्न, एक टेम्पलेट जो होते हैं फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम होते हैं और दूसरा जो होते हैं थ्री प्राइम टू फाइव प्राइम होते हैं। इस डीएनए सीक्वेंसेस में क्या होता है, हमेशा न्यूक्लियोटाइड ऐड होता है फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम के पैटर्न में, ठीक है ना। हमेशा जो न्यू न्यूक्लियोटाइड ऐड होते हैं इसमें, तो हमेशा थ्री प्राइम ओ एच के ऊपर में न्यू न्यूक्लियोटाइड आके या न्यू नाइट्रोजनस बेस आके ऐड होता है थ्री प्राइम ओ एच में जब रिप्लिकेशन होता है तब, ठीक है। तो ये पूरा एक्सप्लेन है, इसमें डीएनए का सीक्वेंसेस होते हैं जो आप लोग को एक्सप्लेन करना, इसी को थ्योरेटिकल फॉर्म में आपको लिखना है, ठीक है, है ना। आज ये double helix model of DNA होता है, वो किसने दिया था, फ्रांसिस क्रिक और जेम्स वाटसन ने। इसको हल्का सा हम पढ़ के बता देते हैं, ये लिखा हुआ क्या है, बहुत इजी फॉर्म में है, ज्यादा हम पढ़ेंगे नहीं, क्या एक्सप्लेन करना जो करना था सो हम कर चुके हैं, ठीक है ना। DNA is a group of molecule that responsible for the carrying and trans transmitting the heredity material और the genetic instruction from parents to offspring. मतलब जेनेटिक मटेरियल है, जेनेटिक मटेरियल क्या होता है, जो कैरेक्टर को शो करता है, ट्रांसफॉर्म करता है पेरेंट्स से उसके बच्चे में, ठीक है ना। अभी समय में क्या होता है कि कोई लोग बदमाश होते तो वो सोचते हैं कि अगर ये इतना बदमाश है इसका बाप कितना बदमाश हो सकता है, क्योंकि वो करेक्टर दिखता है, उसके जीन में करेक्टर होता है। लेकिन सब में सही नहीं तो कुछ कुछ इन्वायरमेंटल इफेक्ट के कारण उसका करेक्टर चेंज हो जाता है किसी भी पर्सन का। लेकिन जेनेटिक्स क्या बोलते हैं, जीन क्या बोलते हैं, डीएनए क्या बोलता है, जो करेक्टर जो होते हैं, जो जीन डिफाइन करते हैं वो पेरेंट्स से उसके ऑफस्प्रिंग में ट्रांसफॉर्म होते हैं, है ना। DNA is known as deoxyribonucleic acid, जिसका पूरा नाम है। It is present in the nucleus, ठीक है ना। न्यूक्लियस कहाँ है, एक सेल है, सेल के अंदर में न्यूक्लियस है, ठीक है। न्यूक्लियस के अंदर डीएनए प्रेजेंट होते हैं। In 1953 James Watson and Francis Crick proposed the famous double helix model of model for the structure of DNA, ठीक है ना। Double helix model of DNA कौन दिया था, फ्रांसिस क्रिक और जेम्स वाटसन ने। तो ये भी एक एमसीक्यू क्वेश्चन पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कब दिया, 1953 में दिया था।
ठीक है, ये आपका क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है। क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करते हैं। बहुत सारा डीएनए के बारे में लिखा हुआ है जो आप लोग पढ़िए, बहुत ईजी है, जो मैंने पूरा शॉर्ट में बता दिया था, अभी तुरंत बताया था। जो ग्वानिन होते हैं, साइटोसिन होते हैं, एडेनिन होते हैं, थायमिन होते हैं, ठीक है ना, basic building block of DNA, nucleotides होते हैं, सब चीज बता दिया था, ठीक है। देखिए इसका डायमीटर 2 नैनोमीटर होते हैं, 5 प्राइम टू 3 प्राइम डायरेक्शन में ये अपना शो करते हैं। टोटल चीज बता चुके हैं, आप लोग इसको थ्योरी में आराम से पढ़िए, सब समझ में आ जाएगा, ज़्यादा टेंशन नहीं लेने का, ठीक है। आराम से पढ़िए, रटने से अच्छा समझिए, है ना। क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करते हैं यहाँ से। क्वेश्चन नंबर सेकंड है ना, क्वेश्चन नंबर सेकंड हल्का सा बता देते हैं इसमें भी। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, explain the replication of DNA with diagram, है ना। डीएनए का रिप्लिकेशन को एक्सप्लेन करना डायग्राम के साथ में, ठीक है ना। तो डीएनए से डीएनए बनाना ही डीएनए रिप्लिकेशन कहलाता है, सिंपल सी बात है, मतलब फोटोकॉपी करना, जेरोक्स करना, ठीक है ना। इस प्रोसेस को करने के लिए तीन रिप्लिकेशन को करने के लिए तीन प्रोसेस से गुजरना पड़ता है, इनिशिएशन, एलोंगेशन और टर्मिनेशन, ठीक है ना। ये तीनों प्रोसेस क्या होता है जो डीएनए रिप्लिकेशन को एक्सप्लेन करता है, ठीक है ना। ये हम देखते हैं हल्का सा, ये, ये फिगर हल्का देख लीजिए, चलो कोई दिक्कत नहीं, ये फिगर देखिए हल्का सा। डीएनए रिप्लिकेशन फोर्क है, जहां से क्या होता है डीएनए स्टार्ट होते हैं, <coughs> डीएनए रिप्लिकेशन स्टार्ट होते हैं। ये डीएनए रिप्लिकेशन फोर्क है जो वाई शेप में होते हैं, ठीक है ना। इसको बोलते हैं क्या, टेम्पलेट स्ट्रैंड बोलते हैं इसी, या फिर पेरेंटल स्ट्रैंड बोलते हैं, है ना, पेरेंटल स्ट्रैंड बोलते हैं, ठीक है ना। और यहाँ पर क्या होता है, एक रिप्लिकेशन फोर्क होता है, जहां से क्या होता है वाई शेप में ये कन्वर्ट होते हैं, और वहां से क्या होता है ये दो टेम्पलेट फॉर्म आपस में अलग-अलग होकर क्या होता है ये सीक्वेंस बनाते हैं। इस हाफ ऑफ सीक्वेंस को बोलते हैं क्या, ओकाजाकी फ्रेगमेंट बोलते हैं, और इसको पूरे सीक्वेंस को बोलते हैं लीडिंग स्ट्रैंड बोलते हैं। और एक होते हैं जो कंटिन्यूअस मैनर में होते हैं वो लैगिंग स्ट्रैंड डिसकंटिन्यूअस मैनर में होते हैं, लीडिंग स्ट्रैंड जो होता है कंटिन्यूअस मैनर्स में होते हैं, ठीक है ना। एक चीज और याद करने वाला चीज है कि यहाँ पर डीएनए पॉलीमरेज होता है जब पूरे न्यूक्लियोटाइड को आके ऐड करते जाते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए डीएनए लीडिंग स्ट्रैंड जो होते हैं इसमें ओनली वन डीएनए पॉलीमरेज का रिक्वायरमेंट होता है, लैगिंग स्ट्रैंड में एक से अधिक डीएनए पॉलीमरेज का रिक्वायरमेंट होते हैं, और डीएनए लाइगेज का भी काम यूज किया, किया जाता है। ये एंजाइम्स होते हैं जो क्या करता है न्यूक्लियोटाइड को ऐड करने का काम करते हैं, ठीक है ना।
लीडिंग स्ट्रैंड जो होते हैं ये कंटिन्यूअस होते हैं और ये 5 प्राइम टू 3 प्राइम हमेशा ग्रो करते हैं। और ये क्या होता है, लैगिंग स्ट्रैंड भी क्या होता है, ये डिसकंटिन्यूअस होते हैं, ये भी 3 प्राइम, 3 प्राइम टू 5 प्राइम में ये काम करते हैं, ठीक है। तो ये डिफरेंसेस रहा है सब में। ये आपका हो गया टोटल एक्सप्लेनेशन, ठीक है। टोटल एक्सप्लेनेशन हुआ आपका। सेट नंबर 1 है, सेट नंबर 1 है class 12th का biology क्लास, बायोलॉजी स्ट्रीम है, बायोलॉजी स्ट्रीम है, ठीक है ना। class 12th का ये चैप्टर नंबर 6 है, है ना, चैप्टर नंबर 6 है मोलिकुलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस। ये आपका ये आज से ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है, आप लोग आराम से रिवीजन कीजिए। और आप लोग के पास अब टाइम बहुत कम बचा हुआ है, इसलिए सीरियसली आप लोग फोकस कीजिए एग्जाम पर, ठीक है ना। एक महीना, ऑलमोस्ट एक महीना बचा हुआ है, आप लोग फुल डेडिकेटेड से तैयारी कीजिए, है ना। सक्सेस वही होता है जो सही समय आने पर अपना गियर चेंज कर दे पढ़ाई का, ठीक है ना। वैसे हर साल तो रि-, एक रिदम होता है, ठीक, लेकिन रिदम को बूस्ट करने का दरकार पड़ गया, ठीक है ना। तो आपको क्या करना, इसी टाइम यही एक टाइम है जहां से आप लोगों को पढ़ाई का स्तर को बढ़ाना है, इंक्रीजमेंट करना है। तो आप लोग सही समय देखकर सही से गियर बदलिए और पढ़ाई पर पूरा फोकस कीजिए, इस, ठीक है ना। और इस तरह से हम लोग हेल्प करते रहेंगे, यहाँ से डी-, यहाँ से वीडियो बनाते रहेंगे एक्सप्लेनेशन के साथ में, जो आप लोग स्पीड में भी देख सकते हैं, ठीक है। ठीक है, थैंक यू, गुड लक।